नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya Times और मैं हूं आपके साथ स्वाति। रीवा जिले के नई गढ़ी जनपद पंचायत से जनपद अध्यक्ष ममता कुंज बिहारी तिवारी के साथ जनपद पंचायत के सभी 25 महिला जनपद सदस्य एकत्रित होकर रीवा जिले के कलेक्टर एवं जिला सीओ से मुलाकात की और जिला कलेक्टर और सीओ से अपने पंचायत क्षेत्र की सभी कार्य योजनाएं जो रुकी हुई हैं उनके विषय में चर्चा की। सारी समस्याओं से कलेक्टर को अवगत कराया है। बता दें, जनपद अध्यक्ष ममता कुंज बिहारी तिवारी के साथ जनपद पंचायत की सभी 25 महिला जनपद सदस्य एकत्रित हुई और समस्याओं से कलेक्टर को अवगत कराया। ममता कुंज बिहारी तिवारी ने बताया कि उनके क्षेत्र में सबसे ज्यादा पानी की समस्याएं हैं। उन्होंने कहा कि पिछले 9 महीने से उनके क्षेत्र में कोई भी कार्य नहीं हुए हैं, जिसको लेकर कलेक्टर कार्यालय पहुंची। ममता कुंज बिहारी तिवारी ने बताया कि कलेक्टर से मुलाकात की और अपनी क्षेत्र की समस्याएं बताई हैं और दोबारा क्रियान्वयन की बात रखी है। कुंज बिहारी तिवारी ने बताया कि अगर समस्याओं का समाधान नहीं किया जाता है तो अब सभी आमरण अनशन करेंगे। बता दें, पेयजल समस्या, बिजली समस्या से ग्रसित होकर सभी कार्यकर्ता आज कलेक्टर से मिलने पहुंचे, जहां पर कलेक्टर ने आश्वस्त किया है कि उनकी समस्याओं का निराकरण किया जाएगा।
कलेक्ट्रेट कार्यालय थे, क्या पूरे सदस्य इकट्ठा हुए थे?
जी, हमारे पूरे जितने 18 सदस्य थे हम साथ में आए हुए हैं। पहले माननीय कलेक्टर जी से मिली, उससे अपनी समस्या बताई, क्योंकि हम 8 महीने से हो गया हमारे जनपद में कोई कार्य नहीं हुआ और 15वें वित्त की जो कार्य योजना बनी थी उसमें भी कोई नहीं क्रियान्वयन नहीं हुआ। और सबसे ज़्यादा तो हमारे क्षेत्र में पानी की संकट, भीषण संकट है। हम लोग पूरे 25 सदस्य मिलके और उसका अनुमोदन हुआ मोटर का। अभी तक आज 2 महीने हो गया, हमारे जनपद क्षेत्र में कहीं एक भी मोटर नहीं दिया गया और न उसका मिला। तो हम लोग अपनी समस्या माननीय कलेक्टर महोदय जी से निवेदन करने आए थे कि जो हमारी समस्या है उस पर ध्यान दिया जाए और जनपद में अच्छी से अच्छी कार्य योजना बनाई जाए और उसका दोबारा कार्य योजना पर ध्यान दिया जाए। क्योंकि सीओ सर से भी हम लोग मिले, पूरे सदस्य मिलके उनसे भी यही समस्या बताई। सीओ सर बोले ठीक है, हम उस पर ध्यान दूंगी। और बाकी जितने हमारे सदस्य हैं वो भी पूरी समस्या सुनाए।
कि वजह क्या मानती है अभी तक कोई कार्य योजना नहीं हो पाई अभी तक?
वजह ये है कि पहले हमारे शैलेश जी सीओ सर थे, वो 4-5 महीने कोई काम नहीं हुआ जनपद का। फिर हमारे राहुल सर जी आए, वो भी इसमें विकास यात्रा में रहे।
उसमें भी कोई निराकरण नहीं हुआ। ये 8 महीने से हम लोग वही देख रहे हैं कि एक साइन के, सीओ के साइन के वजह से हम लोगों की कार्य योजना ठप पड़ी हुई है। इसलिए माननीय सीओ सर से, माननीय कलेक्टर महोदय से यही हम लोगों का अनुरोध है कि हमारे जनपद पंचायत नई गढ़ी में कार्य योजना की जल्दी से जल्दी ध्यान दें और कार्य योजना बने और उस पर जितना हम लोग कार्य योजना की बनाए हैं उस पर ध्यान दें और पैसा निकल जाए। और जो हमारी जनता है, पानी के साथ सबसे ज़्यादा भीषण संकट है, उस पर उनको मिलना चाहिए।
सभी को विदित है और जिले का कोई ऐसा जागरूक व्यक्ति नहीं कि जो नई गढ़ी जनपद में 9 महीने से चल रहा हो। ये सरकार महिला सशक्तिकरण की बात करती है, राजनीति में महिलाओं को अधिकार देने की बात करती है। नई गढ़ी जनपद में 19-16 निर्वाचित महिला सदस्य हैं और जिस तरह से वहाँ पे प्रशासनिक उपेक्षा, जनपद अध्यक्ष महिला हैं, उनके अधिकारों पे अतिक्रमण, किसी तरह की सामान्य सभा सामान्य प्रशासन का ना कराया जाना, अगर हो गई तो उस पर किसी तरह से क्रियान्वयन नहीं, परिपालन नहीं, उसी के लिए सारे महिला जनपद सदस्य और निर्वाचित जनपद सदस्य सभी आए थे और सब ने निर्णय लिया है कि अगर कोई अब कार्यवाही नहीं होती तो जैसा कि अगस्त क्रांति मंच आमरण अनशन नई गढ़ी जनपद के किसान मजदूर बिजली से समस्या से BPL इस तरह से कई समस्याओं से जूझ रहे हैं, आमरण अनशन कर रहे हैं, उसके उन्हीं के साथ ये सभी 17 तारीख से आमरण अनशन करेंगी अगर कोई निराकरण नहीं होता। इन्होंने कलेक्टर महोदया से मिला, कलेक्टर महोदया ने कहा कि मैं अभी नई हूँ और पूरी जानकारी लेके और मैं कार्यवाही करती हूँ। और सीओ साहब ने भी कहा है कि मैं आया हूँ, सुधार की प्रक्रिया में हूँ और पूर्ण सहयोग करूँगा जिससे नई गढ़ी का विकास हो सके। नई गढ़ी में पानी की समस्या, भ्रष्टाचार, प्रशासनिक अराजकता, उससे त्रसित होकर सब आए थे।